नमस्कार, स्वागत है आप सभी का NCERT के लाइव इंटरैक्टिव सेशन में और मैं हूं आपकी मेज़बान सिमरन सिंह। आप सभी हमारा ये खास सत्र देख रहे हैं PMeVIDYA के चैनल नंबर 10 से और हमसे राब्ता करने का एक और ज़रिया है, आप सब जानते हैं कि हमारा यूट्यूब चैनल है NCERT OFFICIAL. तो अगले आधे घंटे के लिए अपने सभी विद्यार्थियों के लिए लेकर आए हैं हम हिंदी का ये सत्र। खास तौर पर हमारा यह सत्र रहेगा हिंदी के दसवीं के विद्यार्थियों के लिए, पर यदि किसी और कक्षा के विद्यार्थियों ने भी हमारे साथ कनेक्ट किया है PMeVIDYA चैनल नंबर 10 के माध्यम से और आपके कोई भी सवाल हैं जो आपके जहन में आते हैं हमारे इस सत्र के दौरान, तो हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर हमें ज़रूर बताइएगा। इसके अतिरिक्त एक कॉन्टैक्ट नंबर फ्लैश हो रहा है आपकी स्क्रीन पर, इस नंबर को नोट डाउन कर लीजिए। यह है eight eight zero zero four four zero five five nine और कक्षा दसवीं के सभी विद्यार्थियों के लिए एक आधिकारिक mail ID dth.class10@ciet.nic.in। तो हर रोज़ हम बेहतरीन विषय चुनकर लाते हैं अपने सभी दर्शकों के लिए। तो आज आप सोच रहे होंगे कि हिंदी की इस कक्षा में आज हम किस पर बातचीत करेंगे। तो आज का हमारा विषय रहेगा मैं क्यों लिखता हूँ, और ये सबक जो है इसके लेखक हैं अज्ञेय, और इसी पर और जानकारी प्रदान करने के लिए स्टूडियो में हमारे साथ एक मेहमान भी मौजूद हैं। चलिए उनसे आपका तारुफ कराते हैं। स्टूडियो में हमारे साथ डॉक्टर अपाला भार्गवी मैडम, नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है इस्तकबाल आपका इस सत्र में।
नमस्कार।
मैम हिंदी की अध्यापिका हैं, कंसल्टेंट और प्रैक्टिसिंग टीचर हैं। तो वो विभिन्न माध्यम जिनके ज़रिए आप हमारे साथ कनेक्ट कर सकते हैं, आप जानते हैं। तो चलिए आगाज़ करते हैं अपनी इस चर्चा का। तो सबसे पहले तो मैम मैं आपसे यही निवेदन करूंगी कि आज का जो हम सबक पढ़ने वाले हैं मैं क्यों लिखता हूँ, इसके लेखक हैं अज्ञेय, तो उन्हीं के बारे में और जानकारी हमारे दर्शकों को प्रदान करें।
हम्म। जी। हम्म। जैसे अज्ञेय के बारे में उनका पूरा नाम सच्चिदानंद हीरानंद वात्सायन अज्ञेय है और हिंदी, आधुनिक हिंदी साहित्य के ये पुरोधा हैं। इनकी, इन्होंने हर विधा में लेखन किया, कविताएं लिखी, मतलब प्रसिद्ध कवि माने जाते हैं, सुप्रसिद्ध मार्गदर्शक की तरह काम करते रहे हैं हिंदी साहित्य के बाद के कवियों के लिए। लेखक, उपन्यासकार, कहानीकार और छोटी कई छोटे-छोटे निबंध भी इन्होंने लिखे। तो इनके बारे में ये कहा जा सकता है कि ये चहुमुखी इनकी प्रतिभा थी। हर, हर दिशा में इन्होंने हम पाठकों के लिए, बाद में की पीढ़ियों के लिए कुछ ना कुछ इन्होंने दिया हर विधा के माध्यम से।
हम्म,
तो अज्ञेय के बारे में ये है।
यानी इनकी बहुत ही खूबसूरत रचनाएं हैं जिन्हें हम पढ़ सकते हैं हिंदी साहित्य में।
आ, हाँ, बहुत खूबसूरत रचनाएं। उपन्यास एक बहुत ही प्रसिद्ध उपन्यास है शेखर एक जीवनी, जो आ, मील के पत्थर की तरह उपन्यास जगत में जानी जाती है।
जी।
कविताएं इनकी चुनी हुई कविताएं और तमाम तरह के इनके कई काव्य संग्रह हैं। तो इनकी इनकी लेखन शैली में किसी भी तरह से वो अपने भाव को अभिव्यक्त करते रहे हैं।
बिल्कुल, तो इसी से मुझे लगता है कि थोड़ा सा अंदाज़ा तो ले ही सकते हैं हम आज के पाठ का।
हाँ बिल्कुल।
तो आपने बखूबी परिचय तो करा दिया हमारे साथ हमारे लेखक का, पर जो आज हमारा विषय है, इसका जो शीर्षक है, मैं क्यों लिखता हूँ, अपने आप में ही सुनने में भी और बोलने में भी बहुत दिलचस्प है, क्योंकि एक प्रश्न है।
हम्म हम्म हम्म। हाँ, प्रश्न है।
तो किस तरह का पाठ है मैम ये?
ये पाठ जो है, आप मान लीजिए हम कोई काम कर रहे हैं, मैं पढ़ा रही हूँ, आप एंकरिंग कर रही हैं, आप लोगों से का साक्षात्कार लेती हैं, तो हर काम के पीछे कोई ना कोई वजह होती है।
जी। जी। बिल्कुल।
तो ऐसी ही वजह को ये किसी और से पूछें, किसी और ने पूछा या नहीं, ये खुद अपने आप से ये सवाल खड़ा करते हैं कि आखिर मैं लिखता क्यों हूं।
हम्म।
यह सवाल दुनिया उनके सामने कई बार दुनिया ने, लोगों ने रखा होगा, पाठकों ने रखा होगा।
हो सकता है। हम्म।
तो और कई बार ऐसा होता है कि पाठक की बात और हमने तत्काल कह दिया कि मैंने अपनी अभिव्यक्ति के लिए मैंने लिख दिया, लेकिन वो सवाल कई बार ऐसे होते हैं कि जो एकांत में हम ढूंढते हैं खुद से।
जी। हम्म।
तो एक खास तरह की ये आत्म आत्मचिंतन, आत्म प्रश्न है ये पाठ। उसी तरह का गद्य शैली में है। कहानी, हम कहानी कह भी सकते हैं, कहानी नहीं भी कह सकते, इसे डायरी भी कह सकते हैं, डायरी नहीं भी कह सकते, क्योंकि ये एक प्रश्न की तरह हमारे सामने खड़ा होता है जिसका उत्तर तलाशते हैं। जैसे डायरी लिखते हैं तो हम अपनी बात कहते चले जाते हैं, ठीक इसी तरह अगर आत्मकथा लिख रहे होते हैं तो हम अपनी बात कहते जाते हैं, उसमें सवाल फिर नहीं होता, सिर्फ अभिव्यक्ति होती है।
जी। जी। हम्म।
यहाँ सवाल होता है और उस सवाल का जवाब लेखक अपने मन में तलाशता है और तलाशते हुए जनता को बताता है, यानी हम सब पाठकों को बताता है कि उस वो लिखता क्यों है। अब प्रयोजन की तरह उद्देश्य वो जनता को, पाठक को, हम जैसे पाठकों को बताता है कि मैं लिखता क्यों हूं, और इसके पीछे एक उद्देश्य भी है ये बताने का, ये प्रश्न, इस प्रश्न का उत्तर देने का, ताकि हर व्यक्ति इस विधा का इस्तेमाल कर सके।
हम्म।
लिखना कोई भी लिख सकता है, लेकिन लिखना किस किस तरह का होना चाहिए ये इस पाठ को पढ़ने के बाद हमारे आगे आता है कि ऐसे नहीं, अनर्गल प्रलाप नहीं हम कर सकते, कुछ भी नहीं बोल देते।
जी। हम्म।
अगर हम लिख रहे हैं तो उस लिखने की कोई वजह होनी चाहिए, और वह वजह क्या है, वो उद्देश्य क्या है, ये हम इस पाठ को जब पढ़ते हैं तो निकलता है कि जो स्वीकृत उद्देश्य माने जाते हैं।
हम्म।
मानकों को तोड़ करके, यानी रूल्स एंड रेगुलेशंस को तोड़कर आप लिखें तो उससे क्या-क्या हो सकता है।
हम्म।
आप लिखते हैं तो वो उसी राह पर जाए जिससे कुछ निकल जाए, जो पाठक के लिए किसी न किसी तरह का लाभदायक लाभदायक हो, उसको किसी न किसी तरह की राह राह दिखाए, उसका मार्गदर्शन करे, किसी तरह की जागरूकता हो सकती है।
बिल्कुल। हम्म। लाभदायक हो या कोई जागरूकता उसके अंदर छिपी हो।
तो अब इस पाठ में छोटी सी बात मैं उदाहरण के लिए मान लीजिए एक पत्रकार लिखता है तो वो जागरूकता पैदा करने के लिए लिखता है, कवि लिखता है तो उसके कवि का लिखना जागरूकता भी हो सकती है और अपने भाव की अभिव्यक्ति भी होती है।
जी। हम्म। और अपने भाव भी प्रकट कर सकते हैं। हम्म।
इसी तरह हर तरह का लेखन, अब डायरी लिख रहे हैं, इसमें कहाँ है जागरूकता पैदा करना?
हम्म।
हो सकता है हम बात जो कह रहे हो आज से दो साल बाद मेरी लिखी हुई चीज कोई पढ़े तो पाठक जब कमजोर हो रहा होता है, कोई ऐसा समय ऐसा आए, उसके सामने कोई ऐसा उदाहरण आए, मान लीजिए हम पढ़ रहे हैं कि हम एक बहुत प्रसिद्ध कहानी सुनते हैं कालिदास के बारे में कि वो जिस पे डाल पर बैठे थे उसी डाल को काट रहे थे, ये किंवदंती है कालिदास के बारे में।
जी। जी। हम्म।
लेकिन यहाँ पर बात आती है कि कहीं लिखा ने अगर बात कही भी गई है लोकोक्तियों में, लोक में, तो उसके पीछे कोई कारण रहा होगा, तो उससे हम जैसे लोग या कोई भी लिखने वाला, कोई भी बोलने वाला ये सोचेगा कि अरे मैं कोई ऐसा काम ना करूं जो मेरे लिए ही अहितकर हो जाए, मेरा अहित कर दे, तो ऐसा न हो।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो लिखना, बोलना, ये सारी चीजें, फिल्म अभिनेता कुछ अभिनय करके जाता है तो पीछे कुछ हमारे लिए मैसेज छोड़ जाता है।
हम्म।
हम अगर बिन मैसेज भी, संदेश विहीन फिल्म फिल्म अगर देख लें तो हम निकल करके ठीक है दो मिनट हमको अरे बहुत अच्छी फिल्म थी मनोरंजन के लिए, लेकिन उसका हमारे ऊपर ऐसा कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ता, क्योंकि आप समाज में आप जैसे अपने टीचर का मजाक उड़ा रहे हैं वो क्लास में आप नहीं कर पाते क्योंकि वो मौका आपको नहीं मिलता।
हम्म। मनोरंजन के लिए। हम्म। जी। हम्म। जी।
तो ऐसा जरूरी नहीं है कि हर समय हो, लेकिन हर चीज के पीछे एक उद्देश्य होना चाहिए। निरुद्देश्य कभी भी कोई चीज न हो। अब रही बात कि उद्देश्य होना क्या-क्या चाहिए, तो ये पाठ हमें एक झलक देता है कि किस किस तरह के उद्देश्य गढ़े जाते हैं।
जी।
एक लेखक गढ़ता है, एक अभिनेता गढ़ता है, एक चित्रकार गढ़ता है। अब चित्र बना रहा है, उसके पीछे कुछ ना कुछ छिपा हुआ है, कोई मैसेज है, तो उस मैसेज को टटोलना, तलाशना
हम्म।
जो चाहक होता है, पाठक पढ़ने का मतलब लेखा लिख, लिखी हुई चीज का चाहक हो, पाठक हो या चित्र हो, फिल्म हो, जो चाहे चाह, चाहता है, जो उसका मुरीद है, वो उसको उससे कुछ सीख ले,
हम्म। किस तरह से लोग उससे प्रेरणा भी ले सकते हैं, सीख ले सकते हैं।
प्रेरणा प्रेरणा तो वही तो
और बिल्कुल मुझे लगता है इसी तरह लेखक ने अपना मंतव्य साझा करने की कोशिश की है।
हाँ मंतव्य साझा किया है। तो जैसे इस पाठ में उन्होंने पहले ही पहली पंक्ति में कहा कि बहुत ही आसान प्रश्न है ये कि मैं क्यों लिखता हूं, लेकिन जितना ये प्रश्न आसान दिख रहा है वास्तव में उसका जवाब उतना आसान नहीं, क्योंकि हम हम यूं ही नहीं कह सकते कि मैंने मैंने खाना बनाया, ओ मैंने मन नहीं कर रहा था, आ, मन नहीं लग रहा था तो मैंने सोचा थोड़े किचन में हाथ आजमा लूं, ठीक है, हमने कह दिया।
उतना मुश्किल है। <laughs> हम्म। हम्म।
लेकिन उस खाने के पीछे अगर हमने तो मन मनोरंजन के लिए, तो क्या हमने जो परोसा, अगर कोई आ, खाने वाला ये कहे कि अरे तुमने खाना जो बनाया उसमें नमक तेज था, तो क्या आप ये कहेंगे, उसको जवाब देंगे कि अरे मैंने तो मनोरंजन के लिए बनाया? नहीं, आप तुरंत कहेंगे कि सॉरी गलती से हो गया, आगे इसका ध्यान ध्यान रखेंगे हम।
बिल्कुल नहीं। गलती से हो गया। हम्म।
तो ये एक सीख की तरह अपने तो अपने मन के लिए थोड़ी देर किचन में जाकर बनाया, लेकिन वो बनाना निरुद्देश्य नहीं था, मनोरंजन ही सिर्फ नहीं था, एक चीज को सीखना था।
जी। बिल्कुल।
तो यहां वो कहते हैं कि वैसे प्रश्नों का जो अमूर्त प्रश्न दिखते हैं, मूर्त होते हुए वे अमूर्त होते हैं, उनको तलाशना बहुत कठिन होता है।
हम्म।
आगे पाठ में जाकर के खुद से उत्तर वो देते हैं। तो पहला पाठ का जो पहला पैराग्राफ है वो थोड़ा आंतरिक कश्मकश, कश्मकश यानी उलझन, क्या है क्यों है, ये सवाल आता है।
हम्म।
बाद में वो कहते हैं कि एक उत्तर तो यह है कि मैं इसलिए लिखता हूं कि स्वयं जानना चाहता हूं कि मैं क्यों लिखता हूं। लिखे बिना इस प्रश्न का उत्तर नहीं मिल सकता। अब सवाल है कि आप जब तक खाना बनाएंगी नहीं, आप पेंटिंग करेंगी नहीं, तो आपको ब्रश कैसे पता चलेगा कि आपने ब्रश चलाया और ये सही दिशा में नहीं गया।
हम्म।
तो इसके लिए लिखना जरूरी है। हम अगर ये प्रश्न तलाशें तो हमें उसके लिए लिख, लिखेंगे हम।
हम्म।
अब लिखते हैं, वास्तव में सच्चा उत्तर यही है कि हम आ, बिना लिखे जान ही नहीं सकते। इसके बाद वो कहते हैं लिखकर ही लेखक उस आभ्यंतर विवशता, आभ्यंतर विवशता, ये शब्द आभ्यंतर मतलब आंतरिक, अंतर्मन में विवशता, वो विवशता मतलब मजबूरी, ये कोट में ये शब्द रखा गया है।
हम्म।
अब अभ्यंतर विवशता को लेखक ने विशेष उस पर जोर दिया है। तो लेखक कह रहे हैं कि आभ्यंतर विवशता के कारण हम लिख रहे हैं।
अब आभ्यंतर विवशता यानी आंतरिक विवशता, मजबूरी आंतरिक क्या है, मन की मजबूरी क्या है? मन की मजबूरी ये है कि यहाँ पर जब हम आप पढ़ेंगे, कोई भी रचना हम पढ़ते हैं तो हमारी आंतरिक मजबूरी क्या होती है? हम छटपटा रहे हैं, हमने कोई दृश्य देखा और दृश्य देखने के बाद हमें लगता है हम बेचैन हो उठे। कोई दर्द का सीन देखा, हमने देखा कि अरे उस किसान ने उस फिल्म में, या हमने कोई लेख पढ़ा, किसान ने आत्महत्या कर ली। अब ये विवशता हमारे भीतर उठती है, हम चाहते हैं कि ये बेचैन कर रहा है ये दृश्य, ये आ, किसी भी तरह लिखित हो या दृश्य हो, किसी भी तरह का, तो हमारे भीतर जो विवशता होती है वो आंतरिक, उससे हम बेचैन हो उठते हैं, हमें लगता है कि इसको बताएं। तो उस बताने का जो प्रसंग होता है वो हम क्या करते हैं, या तो हम फिल्म के माध्यम से उसको अभिव्यक्त कर देते हैं, तो फिल्म तो इतनी तुरंत तो हो नहीं सकता, त्वरित अभिव्यक्ति चाहिए, हमें रिलैक्स्ड होना है, हमें सद्यः परिनिवृत्त होना है, यानी तुरंत तुरंत हमें आजाद होना है अपनी इस बेचैनी से।
जी।
तो उसी में वो जो बेचैनी को जो की जो अभिव्यक्ति होती है, कोई उठता है और रात में उठा बेचैन है, किसी दृश्य को देखकर डायरी उसने लिख दिया, किसी ने कहानी लिख दी, किसी ने चार पंक्तियां लिख दी, किसी ने शेर लिखे।
हम्म।
तो जितनी भी रचनाएं दुनिया में हुई हैं वो, वो आंतरिक अभिव्यक्ति, अंतर्मन की अभिव्यक्ति होती है।
हम्म।
लेकिन बाद में ये लेखक कहते हैं कि आंतरिक अभिव्यक्ति तो है ही, ये तो शाश्वत सत्य है, ये सत्य है कि कोई भी व्यक्ति कोई भी काम आंतरिक अभिव्यक्ति के लिए करता है। यानी अब रामायण, महाभारत, जितने भी शास्त्र लिखे गए, चाहे ये भारतीय हो या दुनिया का कोई भी शास्त्र लिखा गया, तो वो लिखा गया वो आंतरिक बेचैनी, अपने स्वाध्याय स्वांतः सुखाय, यानी अपने सुख के लिए हमने लिख दिया, लेकिन लिख तो दिया, पता चला हमारी कोई रचना विश्वविख्यात हो गई।
हम्म।
अब हमारे पास विश्वविख्यात हो या दस लोगों ने उसको सराहा, अब वो दस लोग आपको आगे आकर के कहेंगे कि प्लीज मेरे लिए आप इस कविता पर कुछ लिख दें, इस विषय पर आप कुछ कहें।
या इस विषय पर कुछ लिखते हैं।
अब यहां पर जो लेखक बाद में कहते हैं कि हम लिखते तो हैं, कि कई बार ऐसा होता है कि हम लिखते हैं किसी संपादक के आग्रह से, किसी प्रकाशक के तकाजे से, तो हम लिखने के लिए कई बार हम पर दबाव आने लगता है। जो दबाव आता है वो दबाव वास्तव में दबाव से लेखन नहीं होता, बाहरी जो लिखा लिखावट होती है उसमें वो दम नहीं होता।
हम्म।
और हर लेखक ये जानता है कि मैंने ये जो कहा, ये चलते चलते मैंने कहा कि अचानक समरीन आई पूछी कि मैम इस पर क्या सोच रही हैं, तो मैंने कहा अरे अरे ये सोच रही हूं मैं।
हम्म।
मैं जान रही हूं कि मैंने जो ये वक्तव्य दिया, एक्चुअली ये मेरा वक्तव्य नहीं है, आ, वो चलते प्रसंग में मैंने दे दिया।
नहीं है।
तो ऐसे ही हर लेखक, चूंकि वो लेखक है, वो लिखता है, वो अपने को कैसे नहीं जाता, दुनिया को समझ रहा है, दृश्यों को समझ, परिस्थिति को समझ रहा है, तो खुद को भी समझ रहा है, तो वो जानता है कि मैंने ये किस लिए लिखा, ये मैंने किस लिए लिखा।
हम्म। बिल्कुल।
तो ऐसे ही लेखक कहता है कि हर कृति दुनिया की कृति नहीं होती, कृति यानी रचना, हर रचना रचना नहीं होती, रचना कुछ खास ही होती है। और ऐसे हमसे लिखवा लेते हैं लोग, लाखों लोग लिखवा रहे हैं, कहीं हमें बुलाया जा रहा है।
हम्म।
तो इस तरह की घटनाएं, हर लेखन लेखन नहीं है।
तो लेखक का मानना है जो आंतरिक विवशता से लिखा गया लेखन है वही असली रचना है।
हाँ हाँ हाँ, बस। अब इसको हम बहुत ही, इसका एक इतिहास है इस विषय पर।
जी।
काव्य या लेखन के का प्रयोजन ये आज का सवाल नहीं है, ये सवाल सदियों से पूछा जाता रहा।
यानी पहली बार इसे नहीं पूछा गया।
हाँ, पहले प्राचीन समय से ये पूछा जाता, ये सवाल खुद से भी पूछा जाता रहा, लोगों ने इस पर चर्चाएं की, काव्यशास्त्र रचे गए।
हम्म।
तो काव्यशास्त्र में मूलतः हमारे संस्कृत साहित्य के बहुत बड़े काव्यशास्त्री हुए मम्मट। तो मम्मट ने इसको छह छह कारण इसके बताए लिखने के।
हम्म।
तो उसमें से एक था यश के लिए। तो यश पहली बार तो हम अंतः सुख सुख के लिए लिख रहे हैं, बाद में हमें लिखा कि बहुत कम ही ऐसी रचना होती है मैं इस उद्देश्य से लिखूं कि मैं आज लिख रही हूं और कल मुझे मैग्सेसे अवार्ड मिल जाए, इस उद्देश्य से मैं नहीं लिखी।
हम्म।
जिस दिन मैं इस उद्देश्य से लिखूंगी वो रचना असफल हो जाएगी।
बिल्कुल।
तो पहले हमें अपना मन, अपनी अपने पूरे भाव की बहुत सुंदर अभिव्यक्ति करनी होगी और उसके बाद यश तो पीछे पीछे आएगा। तो पहला कारण बोलते हैं मम्मट कि काव्यम यशसे अर्थ कृते व्यवहार विदे शिवेतर क्षतये सद्यः परिनिवृत्ते कांता सम्मित सम्मितयो उपदेश युजे। अर्थात कि यश के लिए हम लिखते हैं, यानी प्रसिद्धि के लिए, अर्थ के लिए। अर्थ यहां का मतलब मीनिंग नहीं, अर्थ का मतलब इकोनॉमी, पैसे के लिए हम लिखते हैं।
हम्म।
तीसरा बताते हैं व्यावहारिक ज्ञान। हम जब लिखते हैं तो लिखी हुई चीजों को पढ़ते हैं तो उससे हमें समाज के बारे में जानकारी होती है। व्यवहार को हम सीखते हैं कि हमें किससे सुनना है, किससे, पंचतंत्र और तमाम जो रचनाएं हैं, व्यवहार उससे हम सीखते हैं।
जी।
उसके बाद शिवेतर क्षति, यानी लोक कल्याण के लिए हमने कोई अच्छी चीज पढ़ी, हमने कोई रचना पढ़ी और हमें लगा कि अरे ये रचना समाज के कल्याण में मेरे काम आएगी।
हम्म। हम्म।
हमने कोई उपन्यास पढ़ा जिसमें किसान की तमाम तरह की समस्याएं हमने पढ़ने के बाद हमने उसको इंप्लीमेंट किया। ठीक इसी तरह भी बहुत ही प्रसिद्ध रचना है अनुपम मिश्र की ता आज भी खरे हैं तालाब। अब तालाबों के खत्म हो जाने का पर चर्चा है, तो अगर हम वो पढ़ते हैं तो लोक कल्याण में उसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं।
बिल्कुल।
उसके बाद आता है तुरंत मुक्ति के लिए सद्यः परिनिवृत्त है, जिसको जिसकी बात जिस पर हमने बात की कि आत्म अभिव्यक्ति, तुरंत मुक्ति।
जिसकी बात की है आपने अभी।
मुक्ति किस चीज से? हमारे अंदर की जकड़न से, हमारे अंदर की छटपटाहट से हमें मुक्ति चाहिए, जिसे और लोगों ने और, और काव्य शास्त्रियों ने मोक्ष कहा।
हम्म।
तो यहाँ मुक्ति की बात होती है। और लास्ट जो आखिरी उन्होंने प्रयोजन बताया, उद्देश्य बताया लेखन का, वो था उपदेश। और कैसा उपदेश? कटु उपदेश नहीं, मतलब प्रिय की तरह, प्रिया की तरह, प्रेमिका की तरह, मां की तरह, बहन की तरह, ऐसा उपदेश जो हमारे कल्याण के लिए हो। तो हम समाज को भी मधुर उपदेश दें, अच्छा उपदेश दें, अच्छी भाषा में दें, कठोर भाषा में ना कहें, न कहें। लेकिन कबीर इसका उदाहरण है कि और भी लोगों ने, कई लोगों ने अलग अलग तरीके से इस बात को रखा है कि निंदक नियरे राखिए, आंगन कुटी चवाए।
हम्म। हम्म।
तो निंदक को नजदीक रखना है, लेकिन वो निंदक जरूरी नहीं है कि हर समय अटैकिंग पोजीशन में हो। वो कई बार मधुर तरीके से आपको समझा दिया करे मत करो ये, जिस पेड़ पर बैठे हो उसी, जिस डाल पे बैठे हो उसको काट रहे हो, ये मधुर उपदेश की तरह काम करता है, शिष्य को दे।
जी। हम्म। यानी ऐसा उपदेश जो एक गुरु अपने शिष्य को देता है।
तो इस तरह से छह प्रयोजन बताए गए और इसी की बात आगे लेखक करता है।
जी।
और लेखक करते करते आखिर में लेखक एक उदाहरण देता है। लेखक कहता है कि मैं एक विज्ञान का विद्यार्थी रहा हूं, मैं विज्ञान का विद्यार्थी थी, मैं जानता था कि अणु और परमाणु क्या है, उसकी प्रकृति क्या है, उससे क्या हो सकता है।
जी।
लेकिन कहता है कि मैंने ये लिखा तमाम तरह की चीजों से, मैंने अर्थ के लिए भी लिखा, जब संपादकों ने और प्रकाशकों ने दबाव डाला तो मैंने लिखा, सब कुछ किया।
हम्म।
लेकिन अभिव्यक्ति कब आई, असली अभिव्यक्ति? तो बताया कि जब हिरोशिमा पर, जापान पर विश्व विश्व युद्ध के समय अणुबम गिरा, तो बोले कि दुनिया से मुझे मुझ तक सूचनाएं मिलती थी और मैंने लिखा लेखों में, लेकिन लेख फिर भी लेख है, वो उसमें आप सरपट दौड़ रहे होते हैं, उसमें जरूरी नहीं है, उसमें कई शब्द, कई हजार शब्द खत्म खर्च करते हैं तो छोटी सी बात निकलती है।
हाँ। हम्म।
लेकिन कविता, तो उन्होंने कहा कि मैंने कविता में जब लेखन किया तो वो वास्तविक अनुभूति, और वो कब किया? उन्होंने बताया कि मैं जब गया था, अचानक मैं पढ़ करके मैंने बहुत कुछ सैद्धांतिक मैंने बातें की, लेकिन सिद्धांत सैद्धांतिक रह गई।
हम्म।
लेकिन मैं मुझे अचानक एक बार जापान जाना पड़ा और मैं वहां गया तो एक पत्थर पर एक एक व्यक्ति का की छाया मैंने देखी। वो क्या था? वो छाया थी कि एक कभी जब बम बम गिरा होगा तो वो व्यक्ति धूल की तरह उड़ गया, खत्म हो गया।
हम्म।
और उसकी जो छाया रही, उसका जो आ, मतलब हाँ परिणाम था, वो एक पत्थर की तरह जिसकी जिसकी तस्वीर इस पाठ में दी गई है, उसको देखने के बाद लेखक विचलित हो जाते हैं और अनुभूति बहुत आंतरिक पीड़ा से गुजरते हैं और एक हिरोशिमा नाम की एक कविता की रचना करते हैं जो इस पाठ के हाँ जी।
परिणाम रहा। बिल्कुल। मैम बहुत ही रोचक जानकारी आप साझा कर रही हैं हमारे सभी दर्शकों के साथ।
तो इस पाठ के अंत में है बच्चे, आप बच्चों से मैं यही कहूंगी कि जरूर इस हिरोशिमा कविता को पढ़िए और जानिए कि अनुभूति वास्तव वास्तव में किस तरह की होनी चाहिए।
बिल्कुल। मैम केवल दो मिनट का समय हमारे पास अब भी शेष है।
हाँ।
मैं चाहूंगी आपसे निवेदन करूंगी कि मंटो की कुछ पंक्तियां आप लिख कर लाई हैं।
हाँ, जैसे मैं चाहती हूं कि ये ये प्रश्न हर किसी ने कहा, हर भाषा के लोगों ने इस तरह के सवाल को रखा है।
जी। हम्म।
तो इसी तरह का एक ऐसी इसी तरह की एक पंक्ति है सआदत हसन मंटो की। मैं लिखता हूं इसलिए कि मुझे कुछ कहना होता है, मैं लिखता हूं इसलिए कि मैं कुछ कमा सकूं, ताकि मैं कुछ कहने के काबिल हो सकूं।
बहुत खूब।
यानी यानी आप लिखते हैं, कहना चाहते हैं, अभिव्यक्ति चाहते हैं, आत्म अभिव्यक्ति, और आत्म अभिव्यक्ति के बाद आप चाहते हैं कि मैं कुछ कमाऊं ताकि मैं और अपने को व्यवस्थित कर सकूं, ताकि और विषयों पर मैं सोच सकूं।
हाँ।
तो यानी हम आत्म अभिव्यक्ति सबसे बड़ा बड़ी वजह होती है लेखन की, बाकी यश, अर्थ और तमाम चीजें पीछे पीछे चलती हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल मैम, बहुत ही खूबसूरत रचना और बहुत ही खूबसूरत ढंग से आपने हमारे सभी दर्शकों के साथ यह महत्वपूर्ण जानकारी साझा की।
धन्यवाद।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो जितने भी दर्शक हमारे साथ इस कार्यक्रम में जुड़े थे, आप सबका भी शुक्रिया। कहीं मत जाइएगा, कुछ ही समय में वापस लौटेंगे एक और सत्र के लिए। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।